नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube channel PFP में। एक और ट्रेडिंग वीक कंप्लीट हो चुका है और मार्केट में हमें स्टेबिलिटी नजर आती है। 18,300 के ऊपर nifty 50 क्लोज हुआ है। इस हफ्ते आप देख सकते हैं मात्र 250 पॉइंट की रेंज में मार्केट ने ट्रेड किया है। 250 पॉइंट भी पूरे नहीं है, 230 235 पॉइंट की रेंज में ही मार्केट आपको ट्रेड करता हुआ नजर आता है। nifty के लिए ये कोई बड़ी बात नहीं है, एक एक दिन में इतना मोमेंटम हो सकता है, लेकिन फिलहाल मार्केट आपको स्टेबल नजर आता है। भले ही हमें लास्ट ट्रेडिंग सेशन में काफी ज्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिली, पहले एकदम से गिरावट हुई फिर रिकवरी देखने को मिली, लेकिन ओवरऑल वीक के बारे में बात करें मार्केट फिलहाल थोड़ा सा होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। 0.37% की आपको गिरावट यहां पर इस हफ्ते देखने को मिली है। नेक्स्ट वीक मार्केट से हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कौन से स्टॉक्स पे फोकस कर सकते हैं, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले F I I D I I activity के बारे में बात करते हैं तो एफ I I आप देख पाएंगे शुरुआत में आपको यहाँ पर बाइंग देखने को मिली, फिर दो दिन सेलिंग हुई थी, फिर से बाइंग हुई, फिर से सेलिंग देखने को मिली। डी I I की तरफ से आपको तगड़ी बाइंग होती हुई नजर आई है, सिर्फ 15 नवंबर को सेलिंग हुई थी। ओवरऑल अगर हम बात करें तो इंस्टीट्यूशंस की तरफ से बाइंग हो रही है, जो कि अच्छी बात है। एफ I S भी यहाँ पर नेट बेसिस पे बाय कर रहे हैं और डी I S भी नेट बेसिस पे आपको बाय करते हुए नजर आते हैं। दोनों इंस्टीट्यूशन की तरफ से इस हफ्ते तो बाइंग देखने को मिली है। कॉमोडिटी के बारे में बात करें तो क्रूड ऑयल में आप देख पाएंगे यहाँ पर पॉजिटिव पैटर्न बन रहा था, फिलहाल यहाँ पर अच्छी तेजी आ गई थी, फिर ये ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था लेकिन वापस नीचे आ गया है, तो ये इंडिया के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात हो जाती है। नेचुरल गैस के बारे में बात करें तो नेचुरल गैस में भी फिलहाल यहाँ पर इनडिसिसिवनेस नजर आता है, 600 के ऊपर जाता है, थोड़ा सा ये स्ट्रांग हो सकता है। अगर वापस ये लेवल टूटता हुआ नजर आता है तो यहाँ पर गिरावट देखने को मिल सकती है। गोल्ड के बारे में बात करें तो गोल्ड में ओवरऑल साइडवेज मोमेंटम है और शॉर्ट टर्म में आपको पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिल रहा है। 53,000 के आसपास पहुंच चुका है। यहां से थोड़ा सा सेल ऑफ हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं क्योंकि यहां पर ओवरऑल तो ये बड़ी सी रेंज में ही आपको ट्रेड करता हुआ नजर आता है। आपको लगता है ब्रेकआउट हुआ, मेरा यहाँ पर शायद यहाँ पर ब्रेकआउट मैंने ट्रेड किया था लेकिन फिर गिरावट देखने को मिली, उसके बाद यहाँ पर ब्रेकआउट पे ट्रेड नहीं किया क्योंकि ओवरऑल ये रेंज में ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर ऊपर जाता है सेलिंग देखने को मिलती है, नीचे आता है बाइंग हो जाती है, तो यहाँ पर चांसेस हैं कि वापस ये 52,000, 51,500 ये सारे लेवल को अप्रोच कर सकता है। यूएसडी के बारे में बात करें तो डॉलर आपको वापस थोड़ा सा स्ट्रांग होता हुआ नजर आया, डॉलर में एक बाउंस बैक आया है, मतलब रुपी थोड़ा सा वीक हो चुका है। 82 का लेवल टेक्निकली इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ये नीचे आ सकता है या फिर आपको ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता है। अभी बहुत ज़्यादा तेज़ी में डॉलर में तो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, ये जो हाई है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, यहाँ से ज़्यादा ऊपर मेरे हिसाब से तो नहीं जाना चाहिए। अब यहाँ पर ये स्टेबल होने की कोशिश करता हुआ नजर आ सकता है। यूएस मार्केट के बारे में बात करें तो एस एन पी 500 में आप देख पाएंगे स्लो रिकवरी चलती हुई नजर आती है। अभी फिलहाल यहाँ पर ये जो लेवल है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल हो चुका है। यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट आपको देखने को मिला, बड़े गैप अप ओपनिंग के साथ आपको ये ब्रेकआउट देखने को मिला है। क्लोजिंग देखिए यहाँ पर हुई थी, गैप यहाँ पर ओपन हुआ, फिर मार्केट और ऊपर गया, तो ये लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको अगर होल्ड कर जाता है तो ये अच्छी बात है। एस एन पी 500 में आपको स्टेबिलिटी नज़र आ सकती है और रिकवरी नज़र आ सकती है।
इंपॉर्टेंट इवेंट्स के बारे में बात करें तो मंडे को आईपीओ लिस्ट होने वाला है आरकेएन केमिकल का और फाइव स्टार बिजनेस फाइनेंस का। चाइना का इंटरेस्ट रेट का डिसीजन भी आने वाला है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ट्यूसडे को आईपीओ लिस्टिंग होने वाली है कैनेस टेक्नोलॉजी की, बोर्ड मीटिंग है वेदांता की, यहाँ पर इंटरिम डिविडेंड हमें मिल सकता है। यूरो एरिया कंज्यूमर कॉन्फिडेंस का भी डेटा आने वाला है। वेनसडे को लिस्टिंग है आइनॉक्स ग्रीन एनर्जी सर्विसेज की, एसएनपी फ्लैश पीएमआई का डेटा आने वाला है। थर्सडे को आईपीओ लिस्टिंग है की स्टोन रियल्टर्स की, यूएस एफओएमसी मीटिंग मिनट्स है। तो देखिए थर्सडे को इंपॉर्टेंट इवेंट्स आपको आते हुए नजर आते हैं। यूएस एफओएमसी मीटिंग्स हैं, मिनट्स हैं, मीटिंग नहीं सॉरी मिनट्स हैं, और South Korea, South Africa, Turkey, Argentina के इंटरेस्ट रेट के डिसीजन है, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक तो मंडे को इंटरेस्ट रेट का डिसीजन आ रहा है चाइना का, और थर्सडे का ये इंपॉर्टेंट इवेंट हो जाता है। फ्राइडे को UK UK Germany consumer confidence का डेटा आने वाला है, तो इस पर भी नज़र बनाकर रख सकते हैं। लेकिन मेन डेटा मेरे हिसाब से एक तो वो चाइना का इंटरेस्ट रेट का डिसीजन है मंडे को, और बाकी थर्सडे को एक्सपायरी के दिन आपको यहाँ पर डेटा आने वाला है चार कंट्रीज़ का, यहाँ पर फोकस बनाकर रखना है, और यूएस एफओएमसी मिनट्स भी आने वाले हैं, तो ये इंपॉर्टेंट इवेंट्स हो जाते हैं। nifty 50 के चार्ट पर आप देख सकते हैं फिलहाल यहाँ पर एक रेंज में nifty आपको ट्रेड करता हुआ नजर आता है। 18,250 के आसपास लो आपको देखने को मिला और हायर साइड पे 350, 400, 400 के आसपास का हाई देखने को मिला है। एकदम से रेंज में ये ट्रेड कर रहा है। फिलहाल ओवरऑल स्ट्रॉन्ग नजर आता है, कोई डाउट नहीं है। डेली आरएसआई 63 का लेवल है, ओवरऑल मोमेंटम भी अब भी स्ट्रॉन्ग ही चल रहा है जब तक 60 के ऊपर है, सारे मूविंग एवरेज के ऊपर nifty ट्रेड कर रहा है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो वीकली चार्ट पर हमने लास्ट वीक भी डिस्कस किया था कि अभी एक डोजी कैंडल देखने को मिल सकती है, क्योंकि अच्छा खासा मोमेंटम हो चुका है, अभी एक डोजी देखने को मिली है। अगर इसका लो आपको क्रॉस होता हुआ नजर आता है, इसका लो था 18,250 के करीब, अगर ये लो क्रॉस होता है तो थोड़ी बहुत गिरावट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। 18,000 तक मार्केट आपको आता हुआ नजर आ सकता है। ये कोई घबराने वाली बात नहीं है। 18,000 का लेवल इतना बड़ा रेजिस्टेंस था, इसको यहाँ पर नीचे के लेवल से तोड़ दिया है, तो अगर यहाँ पर थोड़ा बहुत कॉन्सोलिडेट कर जाता है तो ये कोई बुरी बात नहीं है। 18,000 के आसपास आपको एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नजर आता है, 17,900, 18,000, ये सारे लेवल्स खरीदारी के लेवल्स हैं। अगर ये हाई आपको क्रॉस होता हुआ नजर आता है तो यहाँ पर ऑफकोर्स ऊपर का मोमेंटम भी देखने को मिल सकता है, आपको 18,600 तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि ये हमारा ऑल टाइम हाई है। फिर वहाँ पर कैसा प्राइस एक्शन बनता है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। तो फिलहाल यहाँ पर एक्सपेक्टेशन तो यही है 18,000, 17,900 ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, और हायर साइड पे 18,600 के आसपास हमें इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस नज़र आता है। nifty में अभी हम थोड़ा सा मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि 5-6 दिन से आपको मोमेंटम देखने को नहीं मिला है। आज हुआ था लेकिन वापस रिकवरी आ गई है। ओवरऑल एक ही रेंज में ही ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ पर हम जल्दी थोड़ा बहुत मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आपको या क्लोजिंग बेसिस पे मोमेंटम की मैं बात कर रहा हूँ, थोड़ी बहुत गिरावट या फिर थोड़ी बहुत तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। 300-400 पॉइंट का मूव तो देखने को मिलना चाहिए।
nifty मिड कैप के बारे में बात करें तो मिड कैप में आप देख पाएंगे यहाँ पर आपको फिलहाल कोई मोमेंटम ऊपर के साइड पे तो नज़र नहीं आता है, साइडवेज मोमेंटम चल रहा है पिछले तीन चार महीनों से। वीकली चार्ट पे देखने जाएंगे तो घबराने की कोई भी बात नहीं है। प्रीवियस ट्रेंड बुलिश था, फिर यहाँ पर कॉन्सोलिडेट हो रहा है, हायर साइड पे ऑलरेडी ये टच कर चुका है। तो यहाँ पर अगर यहाँ पर ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो एक अच्छी रैली की शुरुआत होती हुई नजर आ सकती है। तो जब तक ये तीस हज़ार के ऊपर ट्रेड कर रहा है यहाँ पर हमें खरीदारी की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है। अगर तीस हज़ार का लेवल टूट जाता है तो यहाँ पर हम अवॉइड कर देंगे, लेकिन अगर तीस हज़ार के लेवल पे मिलता है तो अटेम्प्ट कर सकते हैं, यहाँ से आपको एक रैली देखने को मिल सकती है। nifty स्मॉल कैप में अभी भी सिचुएशन सेम नज़र आती है। यहाँ पर आपको रिकवरी देखने को मिली, उसके बाद मोमेंटम गायब हो गया है। वीकली चार्ट पे भी देखेंगे तो फिलहाल आपको साइडवेज ट्रेंड ही नज़र आता है। गिरावट अच्छी खासी हुई, रिकवरी देखने को मिली, रेजिस्टेंस पे गया, उसके बाद बहुत नीचे भी नहीं आया और अभी तक ऊपर भी नहीं जा पाया है, साइडवेज ही चल रहा है। तो यहाँ पर वेट करना है कि भाई ऊपर के साइड पे लेवल टूटता है या फिर नीचे के साइड पे लेवल टूटता है। जहाँ पर भी लेवल टूटेगा एक बड़ा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। नीचे के साइड पर अभी साढ़े नौ हज़ार का लेवल है, ऊपर के साइड पर नौ हज़ार आठ सौ का लेवल है। अगर ये लेवल्स टूटते हैं तो आपको वन साइडेड मोमेंटम देखने को मिल सकता है। कौन से स्टॉक्स पे हम फोकस कर सकते हैं इसके बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहले एक्सिस बैंक है। एक्सिस बैंक में आप देख पाएंगे यहाँ पर आपको बहुत बड़ी रैली देखने को मिली, यहाँ पर गैप अप ओपनिंग देखने को मिली। मंथली चार्ट पर भी आप देख पाएंगे कितने बड़े कंसोलिडेशन के बाद आपको ये ब्रेकआउट देखने को मिला है और ये ब्रेकआउट के बाद स्टॉक रीटेस्ट करता हुआ नजर आता है। तो यहाँ पर हमारा प्लान कैसे हो सकता है, देखिए स्टॉक में ये जो रैली आई, फिर एक कंसोलिडेशन हुआ, फिर एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकडाउन देखने को मिला, मतलब अभी 900 का लेवल तो रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। ये गिरावट हुई, यहाँ पर आपको थोड़ा सा एक रेंज में नजर आया, फिर से गिरावट हुई, फिर से रेंज में आता हुआ नजर आता है। तो यहाँ पर पॉसिबली अगर एक और बार गिरावट हो जाती है फिर ये बेस्ट लेवल पर आ जाएगा जहाँ पर हम खरीदारी अटेम्प्ट करने के बारे में सोच सकते हैं। ये गैप भी पूरा फिल हो जाएगा, एट ट्वेंटी, एट थर्टी के आसपास आता है। तो ये बेस्ट एरिया है जहां पर हम अटेम्प्ट कर सकते हैं खरीदारी नौ सौ रुपये के लेवल के लिए। यहां पर स्टॉप लॉस भी बीस रुपये के आसपास मिलेगा, उससे ज़्यादा का स्टॉप लॉस मेरे हिसाब से तो नहीं मिलना चाहिए। तो यहाँ पर बीस पच्चीस रुपये का तो आपको रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी अच्छा मिल जाएगा। बाय चांस अगर ऐसा नीचे नहीं आता है, फिर ऐसा रिकवर नहीं करता है, अभी से आपको ये रिकवर करता हुआ नजर आता है, तो यहाँ पर कोई खास ट्रेड बनेगा नहीं। यहाँ पर देखिए अगर फ्लैट ओपन करके ये ऊपर जाने की कोशिश करता है तो फिर भी हमें यहाँ पर खरीदारी की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। यहाँ पर नौ सौ रुपये के टारगेट के लिए आपको छोटे स्टॉप लॉस के साथ खरीदारी अटेम्प्ट करने के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन बेस्ट केस सिनेरियो तो आपको नीचे आकर वापस ऊपर जाने वाला रहेगा। एट ट्वेंटी, एट थर्टी का लेवल ये बेस्ट जोन है जहां से हम खरीदारी अटेम्प्ट कर सकते हैं। दूसरा स्टॉक है एस्ट्रल लिमिटेड। एस्ट्रल में आप देख पाएंगे यहाँ पर एक बहुत बड़ी रैली है। बेस्ट प्लेस इसका था कि भाई दो हज़ार से इसको रिटर्न कर जाना चाहिए था, लेकिन फिलहाल ये स्टॉक और भी ज़्यादा नीचे आ चुका है, तो नो डाउट स्टॉक में वीकनेस है। इसीलिए हम यहाँ पर स्विंग ट्रेड या पोजिशनल ट्रेड के लिए कोई ज़्यादा प्लान नहीं कर रहे हैं फिलहाल। यहाँ पर हम एटीन का लेवल देख रहे हैं, जहां से आपको ये एक अच्छी रैली की शुरुआत होती हुई नजर आई थी। ये एक अच्छा लेवल है जहां पर आप लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक को एक्यूमुलेट करने के बारे में सोच सकते हैं। ओवरऑल अगर हम मंथली चार्ट पे देखेंगे फिलहाल स्टॉक वीक है नो डाउट, लेकिन जब तक ये स्टॉक 1500-1700 के ऊपर ट्रेड कर रहा है यहाँ पर खरीदारी करना बनता है। इसके नीचे ये मंथली चार्ट पे आपको सेल ऑन राइज वाला स्टॉक होता हुआ नजर आएगा, तब हम खरीदारी प्लान नहीं करेंगे। लेकिन फिलहाल जब तक ये स्टॉक इसके ऊपर है हम यहाँ पर बाउंस बैक की एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं। तो इसीलिए ये लेवल्स अच्छे हैं जहाँ पर हम खरीदारी प्लान कर सकते हैं। तीसरा स्टॉक है हैवेल्स लिमिटेड। हैवेल्स में भी आप देख पाएंगे ओवरऑल आपको एक रेंज में ट्रेड करता हुआ नजर आता है। जैसा कि हमने एस्ट्रल में डिस्कस किया सेम वैसा हैवेल्स में भी है। हैवेल्स में भी आप देख पाएंगे प्रीवियस ट्रेंड बुलिश था, गिरावट देखने को मिली। ओवरऑल जब तक ये स्टॉक हज़ार रुपये के ऊपर है, हज़ार ग्यारह सौ के ऊपर ट्रेड कर रहा है, हम यहाँ पर खरीदारी अटेम्प्ट करेंगे क्योंकि प्रीवियस ट्रेंड ओवरऑल बुलिश था, ट्रेंड बुलिश है, लॉन्ग टर्म ट्रेंड इसका बुलिश है। फिलहाल ये स्टॉक टाइम कॉन्सोलिडेट टाइम करेक्शन में चल रहा है, कॉन्सोलिडेट करता हुआ नजर आता है। तो जब तक ये सपोर्ट के ऊपर है मंथली चार्ट पे हम खरीदारी अटेम्प्ट करेंगे। बाय चांस इसके नीचे चला जाता है तो हम छोड़ देंगे खरीदारी अटेम्प्ट करना, तब हम वेट करेंगे, वेट एंड वॉच करेंगे, दूसरा डिसीजन लेंगे। लेकिन फिलहाल यहाँ पर जब तक इसके ऊपर है हम खरीदारी अटेम्प्ट कर सकते हैं। और स्टॉक एक अच्छे लेवल को अप्रोच करता हुआ नजर आता है। स्टॉक 1150 के आसपास ट्रेड कर रहा है। ये एक अच्छा जोन है जहाँ पर आप एक्यूमुलेट करने के बारे में सोच सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आता है, कुछ सीखने को मिलता है। Thank you, stay happy, happy investing.